नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 9 जुलाई शुक्रवार सुबह सवा छह बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। राजस्थान सरकार ने कोरोना की तीसरी लहर की आशंका को देखते हुए स्कूलों में बच्चों को बुलाने का फैसला फिलहाल टाल दिया है। बुधवार को हुई मंत्रिपरिषद की बैठक में स्कूल खोलने पर कोई चर्चा ही नहीं हुई। शिक्षा विभाग ने पहले फेज में नौवीं से बारहवीं तक के बच्चों के स्कूल खोलकर क्लासरूम में पढ़ाई शुरू करने का प्रस्ताव तैयार किया था। इस प्रस्ताव को फिलहाल रोक दिया गया है। प्रस्ताव फिलहाल शिक्षा विभाग के पास ही है। पहले इस प्रस्ताव को आगे बढ़ाकर स्कूल खोलने की चर्चा थी, लेकिन अब सरकार ने इरादा बदल दिया है। पहले स्कूल खोलने के प्रस्ताव के पीछे तर्क दिया गया था कि कोरोना कंट्रोल में है और पिछले 15 महीने में 3 महीने छोड़कर स्कूल बंद रहे हैं। सरकार ने एक्सपर्ट की राय के बाद तीसरी लहर की आशंका को देखते हुए कॉलेज स्कूल खोलने पर एक बार आगे के लिए फैसला टाल दिया है। राजस्थान लोक सेवा आयोग की ओर से प्राध्यापक प्रतियोगी परीक्षा 2020 की पूर्व में आयोजित काउंसलिंग में एब्सेंट रहे विद्यार्थियों के लिए 12 जुलाई को काउंसलिंग आयोजित की जाएगी। इस संबंध में आयोग द्वारा गुरुवार को दिशा निर्देश जारी किए गए। इस काउंसलिंग में अनुपस्थित रहे अभ्यर्थियों को आयोग द्वारा 12 जुलाई 2021 को प्रातः 10 बजे से दोपहर 2 बजे तक पुनः काउंसलिंग में उपस्थित होने का अंतिम अवसर प्रदान किया जा रहा है। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने पटवारी भर्ती परीक्षा का संशोधित परीक्षा शेड्यूल जारी कर दिया है। जारी किए गए शेड्यूल के मुताबिक पटवारी भर्ती परीक्षा 23 और 24 अक्टूबर 2021 को आयोजित की जाएगी। संशोधित विज्ञप्ति में कुल पदों की संख्या को भी बढ़ा दिया गया है। पूर्व में विज्ञापित पदों की संख्या 4421 थी, जिसमें नौ सौ सत्तावन पदों को बढ़ाकर 5378 कर दिया गया है। ईडब्ल्यूएस वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए पुनः एप्लीकेशन पोर्टल को भी ओपन किया जाएगा। पंजाब में महंगी बिजली खरीद अनुबंध की आग धधकी हुई है और इसी तरह के तपन से राजस्थान भी झुलस रहा है। यहाँ बिजली खरीद प्रक्रिया में सालाना चालीस हजार करोड़ रुपए खर्च हो रहे हैं। इसमें से तेईस हजार करोड़ रुपए बिजली खरीद भुगतान में दिए और साढ़े ग्यारह हजार करोड़ केवल फिक्स चार्ज के रूप में बिजली उत्पादन कंपनियों को दे रहे हैं। यानी बिजली खरीद में जितना पैसा खर्च हुआ उससे आधी रकम उत्पादन कंपनियों के बिजली घर को संभालने और संचालन के लिए दे दी गई। बाकी राशि ट्रांसमिशन चार्ज के रूप में खर्च हुई। गंभीर ये है कि इसके लिए बिजली वितरण कंपनियों ने उत्पादन कंपनियों के साथ जो अनुबंध किए हैं उनमें से 9 पावर प्लांट ऐसे हैं जहां से हमें ज़रूरत से ज़्यादा महंगी बिजली खरीदने के लिए मजबूर होना पड़ रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की बैठक का बुधवार को ही विस्तार किया गया है, जिसमें केंद्रीय श्रम मंत्री के रूप में काम कर रहे संतोष गंगवार की जगह अब भूपेंद्र यादव को मंत्रालय सौंपा गया है। शपथ लेने के एक दिन बाद गुरुवार को मंत्रालय पहुंचे भूपेंद्र यादव ने मंत्री पद का चार्ज संभालने के बाद सभी अधिकारियों से मुलाकात की है। इस दौरान भूपेंद्र यादव ने अधिकारियों से मंत्रालय में चल रहे लंबित पड़े और विशेष मुद्दों को लेकर चर्चा के साथ ही सभी वरिष्ठ अधिकारियों को निर्देश दिया कि किसी के भी दिमाग में अगर कोई नया आइडिया आता है तो उसे उनके साथ तुरंत शेयर किया जाए और उस पर विचार विमर्श किया जाए।
उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने कहा कि कांवड़ यात्रा पर निर्णय एक दो दिन में ले लिया जाएगा। मुख्यमंत्री धामी ने हरिद्वार भ्रमण के दौरान बुधवार को संवाददाताओं द्वारा पूछे जाने पर कहा, आप जानते ही हैं कि कोविड ने सब कुछ गड़बड़ कर दिया है। इस समय हमारा प्रयास किसी तरह से चारधाम यात्रा शुरू करने का है। कांवड़ यात्रा पर निर्णय एक दो दिन में हो जाएगा। रविवार को प्रदेश की कमान संभालने वाले धामी बुधवार को गंगा पूजन करने तथा संत महात्माओं का आशीर्वाद लेने हरिद्वार गए थे। राजस्थान हाउसिंग बोर्ड अपने यहाँ बचे मकानों को 19 जुलाई से ऑनलाइन ओपन नीलामी के लिए बेचेगा। करीब डेढ़ साल इनमें से अधिकांश मकानों को बोर्ड प्रशासन ने 25 प्रतिशत तक की छूट पर बेचने का प्रयास किया था, सफलता नहीं मिली। बोर्ड प्रशासन ने अब इन्हें 50 प्रतिशत तक की छूट पर देने का निर्णय किया है। खास बात यह है कि इन मकानों के लिए एक मुश्त पैसे न देकर 10 फीसदी रकम पर ही कब्जा मिल जाएगा। शेष 90 फीसदी रकम 13 साल की अवधि में किश्तों में अदा करनी होगी। जयपुर के प्रतापनगर, इंदिरा गांधी नगर, कोटपुतली के अलावा भरतपुर, डूंगरपुर और अलवर के भिवाड़ी शहर में ये मकान हैं। दौसा में संयुक्त किसान मोर्चा के आह्वान पर गुरुवार को पूरे देश में महंगाई के विरोध में प्रदर्शन के कार्यक्रम को लेकर भारतीय किसान यूनियन युवा मोर्चा द्वारा कलेक्ट्रेट पर महिलाओं और बच्चों के साथ प्रदर्शन किया गया। युवा मोर्चा प्रदेश अध्यक्ष विक्रम मीणा के नेतृत्व में किसानों और युवाओं ने नारेबाजी करते हुए बढ़ती महंगाई का विरोध जताया। इसके बाद किसानों ने एडीएम को राष्ट्रपति के नाम ज्ञापन सौंपा। दौसा में भाजपा की जिला कार्य समिति बैठक 12 जुलाई सोमवार को आयोजित होगी। इसकी तैयारियों को लेकर गुरुवार को प्रदेश मंत्री जितेंद्र गोठवाल और आर्थिक प्रकोष्ठ के प्रदेश संयोजक सतीश सरीन ने जिला पदाधिकारियों की बैठक कर निर्देश दिए। कार्य समिति में सांसद, जिले के राष्ट्रीय, प्रदेश व जिला पदाधिकारी, मंडल अध्यक्ष व मोर्चा जिलाध्यक्ष भाग लेंगे। जयपुर में रेलवे स्टेशनों पर कोरोना महामारी के बाद से ही बेटिकेट यात्रियों की आवाजाही बंद हो गई है। ऐसे में स्टेशनों और ट्रेनों में टिकट चेकिंग स्टाफ की आए दिन होने वाले विवाद थम गए हैं। जयपुर स्टेशन पर इन दिनों रेलवे कर्मचारियों और अधिकारियों के बीच पार्किंग को लेकर नया विवाद शुरू हो गया है। दरअसल हाल ही में रेलवे ने स्टेशन पर विभिन्न विभागों के लगभग 500 कर्मचारियों से पिछहत्तर रुपये पार्किंग शुल्क देने के निर्देश दिए हैं। इसका कर्मचारी पार्किंग का विरोध कर रहे हैं। उनका कहना है कि किसी भी कार्यालय में कर्मचारियों से पार्किंग का कोई शुल्क नहीं लिया जाता। जहां बाहरी लोगों की आवाजाही होती है, वहां कर्मचारियों के व्हीकल के पास बना दिए जाते हैं। चंडीगढ़ पुलिस ने सलमान खान, उनकी बहन अलवीरा और सलमान के फाउंडेशन बीइंग ह्यूमन से जुड़े सात अन्य लोगों को धोखाधड़ी के मामले में तलब किया है। चंडीगढ़ के एसपी केतन बंसल ने कहा कि जवाब देने के लिए 13 जुलाई तक का समय दिया गया है। अगर कोई भी दोषी है तो उन पर कार्रवाई की जाएगी। चंडीगढ़ के कारोबारी अरुण गुप्ता ने अपनी शिकायत में कहा है कि हमने बीइंग ह्यूमन का शोरूम मनी माजरा इलाके में खोला है। बाद में हमें सामान की सप्लाई बंद कर दी गई। बीइंग ह्यूमन ने हमारी शिकायत पर कोई भी जवाब नहीं दिया। हमारे शोरूम में सभी प्रोडक्ट इसी ब्रांड के थे।
केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया के मोदी कैबिनेट में शामिल होने के साथ ही उनका फेसबुक अकाउंट हैक होने की खबर तेजी से वायरल हो रही है। बताया जा रहा है कि किसी ने रात बारह बजकर तेईस मिनट पर उनकी फेसबुक वॉल पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ आक्रामक भाषण वाले पुराने वीडियो अपलोड कर दिए। इनमें वे मोदी सरकार की कमियां गिनाते हुए दिखाई दे रहे हैं। वीडियो उस वक्त के हैं जब सिंधिया कांग्रेस में हुआ करते थे। अजमेर में कोरोना के कारण जेएलएन अस्पताल में बंद यूनानी की ओपीडी सेवा गुरुवार से फिर से शुरू हुई। ये सेवा शुरू होने से मरीजों को राहत मिली है। पहले दिन 50 से अधिक मरीज उपचार के लिए पहुंचे। अस्पताल में लगभग सात माह से यूनानी की ओपीडी बंद थी। राजस्थान में बृहस्पतिवार को कोरोना वायरस संक्रमण के उनहत्तर नए मामले सामने आए। चिकित्सा विभाग द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार बीते 24 घंटे में राज्य में कोरोना वायरस संक्रमण के उनहत्तर नए मामले सामने आए। नए मामलों में जयपुर के 15, अलवर के 12, जोधपुर के 7, बाड़मेर के 6 और उदयपुर के 5 नए मामले शामिल हैं। राज्य के 33 जिलों में से 14 में कोरोना संक्रमण का एक भी नया मामला सामने नहीं आया। देश में बिजली की मांग अब तक के सर्वोच्च स्तर पर पहुंच गई है और बुधवार को 2 लाख मेगावाट को पार कर गई। मानसून में देरी के कारण पारा चढ़ने और कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए लगाई गई पाबंदियों में ढील के साथ बिजली की मांग बढ़ी है। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
SBT News के और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।